पुरातन काल प्राचीन मिस्र राजवंश दो मिस्र केमिरौन का दूसरा राजवंश या दूसरा राजवंश 2890-2700 इसा पूव के वर्षों के दौरान होता है और पुरातन काल के राजवंश एक के साथ भाग बनाता है पहले और दूसरे राजवंशों के बीच कोई सपष्ट मवराई नहीं है कुछ हसंकेत बताते हैं मक इस अवमी के दौरान उपरी मिस्र और मंचले मिस्र के बीच शामत हामसल की गई थी जैसा मक इसके पहले राजव हेटेपसे के इवी के नाई से परलमित होता है मजन के नाई का अथव है दो शक्तियां शामत ये है मितिय राजवंश के साथ पुरातन या मतमंता काल सियाप्थ हो जाता है इस राजवंश को एक के द्रीकरीत संगठन के आयार पर पूर्वशक्ती के सुग्रिधीकरर और लेखन के अमिक गहन उप्योग की मवशिर्शता है मजस्से नौकर शाही एम वरिक्ती होगी और एक शक्ती मन्यंतरर तंत्र के रूपी है एक्तफिस शहर यूनेग और सेनेड के साथ उत्तरी सामराज्य की राजियानी बन गया मटमनस और एक्तफिस के शहरों के बीच प्रमतिम्मिता के संकट के संकेत हैं जो पेरप सिंस्टेला एम परलमित होता है जहां सेट का नाई होरस के नाई की जगह लेगा दूसरे राजवन्ष के राजाओं का राजवन्ष के अंत ये जसे जेवी के साथ देश के उत्तर की शामत को प्राप्त करने वाले नियुम्बयन के एक तकलाई संघर्शब था इस राजवन्ष की शुरुवात ये मंचले मिसर पर राजवन्ष के मिरौन दो हेते पे से खिए मिसर के दूसरे राजवन्ष का पहला मिरौन था उसने इसा सरे पहलरे 2890 सरे 2862 के बीच राजजमक्या उनके नाई का अठ्व है, दो शक्तियान शामत ये है, जो मंचले मिस्र और उपरी मिस्र के बीच संधर्शव के अंत का संकेत देती है उन्हें मवंश दो का सजवक इयाना जाता है, लेंकन यह मनमित रूप से ग्यात नहीं है मक उनके और मपचले राजवंश के बीच क्या संबनी थे, क्यों मक ऐसा इयाना जाता है मक वह का पुत्र नहीं थे यह संभव हैमक हेटेप से के इवी एक राज को यारी से शादी करके मसहासन पर आए उनके शासनकाल से राजवंश एक की नायामकत गोमल्यों का उपयोग बंध हो गया और उन्हें मसलिंडर सील छापों यारा बदल मद्या गया यह अमिकार्यों के नाई प्रदान करता है लिंकन राजनीम तक या यामिवक घटनाओं के बारे ये जानकारी नहीं देता है ऐसा याना जाता है मक हेटेप से के इवी को उनके ही भाई यारा आयोमजत एक सामजश के याधी सेमसन हासन सेटा मद्या गया था नेबरा या राने वह मिसर के दूसरे राजवंश का दूसरा मिरौन था उसने इसा सरे पहल ए 286 दो सरे 2823 के बीच राज्यमक्या उनके शासन के दोरान एक तफिस एमबैल एमपस हेमलियो कोमलस एन एन एमबस और एन एस एन एढ़े को देवता याना जाता था अब यह ज्यात हैमक एमपस बैलों का पंथ की सेकी प्रती राजवंश की शुरुवात से आता है एक तफिस मिसर के पुराने सामराज्य और मंचले मिसर के नाई की राजियानी थी जहां मंचले और उपरी मिसर के बीच के येत्रे ये नील नदी के डेल्टा के दमिर एक तत्थ था हेमलियो कोमलस लोवर मिसर का एक इहत्वपूर वशहर था यह शहर कामहरा शहर वत्वियान हवाई अड़े के पास के उत्तर पूवी एक तत्थत था जो नील नदी के पमीर तट से थोड़ी दूर था, मजस्सेह एक नहर से जुड़ा था नील डेल्टा के येत्र येनेक प्राचीन मिसर का शहर था जो आयूमन्क टेल अल्रूबा या टेल अल्रूबा से ये लखाता है मन्नेचर वह मिसर के राजवंश दो का तीसरा मिरौन था, उसने इसा सरे पहल ए 2823 सरे 2788 के बीच राजजमक्या पालेयों के पत्थर येंकई यामिवक्त योहारों, जनसंख्या के पंजीकर और एक इवेशी जनगरना हर दो साल के उत्सव का उल्लेख है अपने पूववमत्वयों यारा शुरू की गई देश के उत्तर की और मवत्थापन की नीमत पहले मिरौन एनस यारा मकई गए एकी कर को इसबूत करने के एक तरीके के रूप येंजारी है इस शासनकाल के दौरान यह कानून बनाया गया था मक इमहलाए शाही शक्ती का प्रयोग कर सकती है अनियग या वॉडिनास वह इसा सर एपहल एदो साथ आठ आठ सर एदो साथ आठ शूने के बीच मिसर के राजवंच दो के चौथे मिरौन थे ही उसका नाई अबीडोस की शाही सूची और सक्कारा की शाही सूची एमपाते हैं उनका शीर्शवक सक्कारा यें स्टिप मप्रामिड के भूमिगत भंडार ग्रिहों एमपाए गए कुछ जहाजों पर भी मदखाई देता है सेनेडी, सेनेडी या सेनेडी वह मिसर के दूसरे राजवन्ष का पाँच वामिरौन था उसने वर्षों तक राज्यमक्या 2780-2769 इपू एमबडोस की रॉयल मलस्ट उन्हें सेनेडी कहती है सक्कारा रॉयल मलस्ट येंबह सेनेडी के रूप ये मदखाई देते हैं सेनेडी की इरित्यु के बाद मिसर पर एक मिरौन का शासन सियाप्थ हो गया नेफरकारा या सेनेफका वह इसास एपहल ए2769 सर ए2764 के बीच मिसर के राजवन्ष दो के छठे मिरौन थे उसका होरस नाई सेने ये काव हो सकता है यह के वल मिसर की शाही सुंचयों और मशलालेखों ये मिसके संदभों से जाना जाता है मजसका नाई सेने ये रखा है जो सकारा एनेक इकबरेये जहाजों पर पाया जाता है इस मिरौन को बहुत लोकम प्रेता मिली नेफरका सुकार वह मिसर के दूसरे राजवन्ष का शासत था उसने इसा सरे पहल एदो साथ छे चार सर एदो साथ पांच छे के बीच शासन मक्या उनका नाई सकारा की शाही सूची और क्यूरन के रॉयल कैनन ये मदखाई देता है संभवत है यह एक प्रमत मनमी था मजसने के वल नील डेटा येतर एदो साथ पांच चार के बीच शासन मक्या उनका नाई सकारा की रॉयल मलस्ट और क्यूरन के रॉयल कैनन ये ने फरका सुकार और जसे जेवी के बीच मदखाई देता है संभवत है यह एक पदानुक्री था मजसने के वल नील डेटा येतर एदो साथ चार चार ही पूप यह संभव हैमक से खेईब वही राजा है मजसे होरस नाई पेरपसेन के नाई से जाना जाता है वह एक राश्टर पमत थे मजन होने अग्यात काररों से शायद यामिवक शासन करते से अपना नाई होरस से बदल मध्या उन्होंने होरस से जाईब केनाई सेंसन हासं ग्रहर मक्या लेमकन बाद यें से सेठ पेरीब सेन येंबदल मध्या शायद दमिरी मिसर के एक तखलाई उत्तरी मवद्रोह से ऐसा याना जाता है मक उन्होंने एक्त्फिस को छोड मध्या सेठ ने उपरी मिसर का प्रमत्मन मित्व मक्या और होरस मंचले मिसर के रिख थे और दमिर एनबीडोस एमिर सेंबद्रोह कर मध्या अपने पूब ववमत्वयों यारा तोड़ी गई परमपरा पर लौट आया दूसरे राजवन्ष का मिरौन था उन्हों न एदो साथ पांच चार सर एदो साथ चार चार इसा पूबवतक शासन मक्या यह संभव हैमक से खेईब वही राजा है मचसे होरस नाई पेरपसेन के नाई से जाना जाता है वह एक शासक था मजसने अध्यात काररों से शासन करते से अपना नाई बदल मद्या शायद या मिवक काररों से या संभवत हमिसर के दमिर के कखलाए उट्टर के मवदरोह के पर राइस वरूप इस तरह से उन्होंने होरस से जेईब के नाई सेगद्धी संभाली लेमकन बाद ये इसे दलकर सेठ पे रीप सेन कर मद्या ऐसा याना जाता है मक उन्होंने एक त्फिस को छोड मद्या क्यों मक सेठ ने उपरी मिसर का प्रमत्मन मित्व मक्या था और होरस मंचले मिसर के रिक्थे उन्हें मपचली परमपरा के अनुसार अभी दोस्तियें दमिर एन दिन आया गया था एक परमपरा पर लोटने के बाद मक उनके पूववमत्वयोंने तोड मद्या संभवत है इस से सत्ता मवभाम जथी और सिकालीन राजाओं ने उपरी और मंचले मिसर को अलग करते हुए शासन मक्या था जसे के एक मिसर के पुरातन काल के दूसर राजवन्ष के संभामबत मिरॉन इसा सरे पहल ए दो साथ तीन चार सर ए दो साथ दो साथ के बीच शासन करते थे उसका होरस नाई एक पत्थर के टुकडे पर उकेरा हुआ पाया गया मजसे कामहरा ये मिसर के संग्रहाले ये रखा गया है कई मवियानों का यानना हैमक खसेजई नेदेश को मिर से संगम्ठत करने पर अपना नाई बदल कर खसेजई उय को एक अलग शीर्शवक के रूप ये मदल मद्या मजसे राष्ट्रिय सुलह के बाद अपनाया गया जो दमिर ये मवदरोह से अमनमित था खसेखेवी राजवंश दो का अमती मिरौन और मिसर का पुरातन काल या मत्मनट काल था उन्हें अबाइडोस की शाही सूची एंदयाध्य के रूप यें सूची भी मक्या गया है उन्हें सककारा रॉयल मलस्ट एम बेबी के रूप यें मुद इरित मक्या गया है पेरपसेन के शासनकाल के बाद मवभामजत उनकी कियान के तहट उन्हें दो भूमी मिसर का पुनमिवलन याना जाता है उसने उक्तरी नोयों के मदरोहों को सियाप्त कर्मध्या और मन्चले मिसर की राजकू यारी नेयाथापी के साथ अपने समपकव के याधि से उसने पूरे यितर पर अपनी शक्ति को इजबूत मक्या ऐसा याना जाता हैमक देश का पुन्मिवलन करते सी उन्होंने अपना नाई जसजे बदलकर जसे जयुए करमद्या जो राष्टरिय सुलह के बाद अपनाया गया एक अलग शीर्षवक्त था जो दमिर ये मवद्रो के कारर अमनमित था जसे जयुए नेराजियानी को देश के दमिरी भाग ये महरा कोंपोमलस एन्थ थाना अंतरत करमद्या और यह पहली और आक्तखरी बार था जब मिस्र उस शहर से शामसत था उन्होंने राष्टरवादी भावना की पुमश्ट की और सेट के साथ होरस पंथ को मिरसित थामपत मक्या इहल के अगरभाग के रूप येंस जाया गया है करीब पांच हजार साल पुरानी दीवार के बड़े महस से अभी खड़े है उनकी कबरगाह अबीडोस येनुम अलकाप कमब्रस्तान एक बरा पांच है एक बरा अपने पूवव मत्वयों की तुलना यें बहुत बड़ा है और दिन की पत्थर सिबना है जो अपनी तरह का पहला है इंतहास और आमर कथाओं कला और गेहन मचंतन के अमिक वीमडियों देखने के मले येरे चैनल कुल इंतहास पर जाया अगला वीमडियों पुराना सामराज्य राजवन्ष ती